अपनी पिछली वीडियो में हमने चर्चा की थी कि ईस्वी 1681 में शहजादी जेबुन्निसा के कुछ पत्र Aurangzeb के बागी शहजादे Akbar के दौराई सैनिक शिविर में पकड़े गए थे तथा Aurangzeb ने शहजादी जेबुन्निसा को राजद्रोह के आरोप में सलीमगढ़ की जेल में बंद कर दिया था। यह एक हैरानी की ही बात है कि Aurangzeb अपनी पांच पुत्रियों में से सबसे अधिक प्रेम अपनी बड़ी पुत्री जेबुन्निसा से करता था और अपने पांच पुत्रों में से सर्वाधिक प्रेम अपने चौथे नंबर के पुत्र Akbar से करता था। किंतु इन दोनों ने ही Aurangzeb को मुगलों के तख्त से उतारने का षड्यंत्र रचा। माना जाता है कि Aurangzeb की कट्टर नीतियों से तंग आकर जेबुन्निसा ने अपने बागी भाई Akbar का साथ दिया था। Akbar ने अपने पिता Aurangzeb पर आरोप लगाया था कि वह जो कुछ भी कर रहा है वह इस्लाम के अनुसार नहीं है। Akbar की बहन जेबुन्निसा ने Akbar के इस आरोप का समर्थन किया था। Aurangzeb ने शहजादी जेबुन्निसा की समस्त संपत्ति जब्त कर ली तथा उसे मिलने वाली चार लाख रुपए सालाना की पेंशन भी बंद कर दी। एक बार जेल में जाने के बाद शहजादी फिर कभी वहां से बाहर नहीं निकल सकी। अपने यौवन के चरम पर वह जेल में गई। कहा जाता है कि जेबुन्निसा का बाबा शाहजहां जेबुन्निसा का विवाह दारा शिकोह के पुत्र सुलेमान शिकोह से करना चाहता था ताकि आगे चलकर दारा शिकोह तथा उसके बाद सुलेमान शिकोह हिंदुस्तान का बादशाह बने तो जेबुन्निसा को हिंदुस्तान की मल्लिका बनाया जा सके। किंतु न तो Shahjahan का भाग्य ऐसा था कि वह हिंदुस्तान का बादशाह बना रह सके, न दारा शिकोह का भाग्य ऐसा था कि अपने बाप के तख्त पर बैठ सके, न सुलेमान का भाग्य ऐसा था कि उसका विवाह जेबुन्निसा से हो सके और उसे हिंदुस्तान की मल्लिका बना सके। जेबुन्निसा पर लाहौर के गवर्नर अकील खान से प्रेम करने का आरोप लगा, किंतु वह प्रेम परवान नहीं चढ़ सका। तत्कालीन इतिहासकारों के अनुसार ईरान के शासक शाह अब्बास द्वितीय के पुत्र मिर्जा फारूक ने शहजादी जेबुन्निसा से विवाह करने का प्रस्ताव भिजवाया था, किंतु शहजादी ने यह शर्त रखी कि वह विवाह करने से पहले शहजादे को अपनी आंखों से देखेगी। न तो कभी ईरान का शहजादा भारत आया और न कभी शहजादी जेबुन्निसा फारूक से विवाह करने के लिए ईरान गई। अपने पिता Aurangzeb के दरबार में जेबुन्निसा अत्यंत सम्मानित अतिथि की हैसियत से प्रवेश करती थी, किंतु उसी पिता ने शहजादी को जीवन भर के लिए जेल में पटक दिया था। अधूरी हसरतें लिए यह विदुषी और परम सुंदरी शहजादी जेल में ही तिल तिल कर मरती रही और अपने दुर्भाग्य को कोसती रही।
जब ईस्वी सोलह में उसने सुना कि उसका भाई Akbar भारत छोड़कर ईरान भाग गया है तो जेबुन्निसा की समस्त आशाएँ भी समाप्त हो गईं। अब उसके पास जेल से निकलने का एक ही रास्ता बचा था कि उसका पिता Aurangzeb जितनी जल्दी हो सके अल्लाह मियाँ को प्यारा हो जाए। किंतु कुदरत ने यह सुख जेबुन्निसा की किस्मत में लिखा ही नहीं था। जेबुन्निसा 20 साल तक जेल में जीवित रही। अंत में ईस्वी 1702 में वह बीमार पड़ गई और सात दिन की बीमारी के बाद बंदी अवस्था में ही उसकी मृत्यु हो गई। उस समय जेबुन्निसा तिरसठ साल की वृद्धा थी। Aurangzeb भी तब तक तिरासी वर्ष का वृद्ध हो चुका था, फिर भी वह अपनी बेटी को कभी क्षमा नहीं कर सका, जिससे उसने कभी सर्वाधिक स्नेह किया था। जिस समय जेबुन्निसा की मृत्यु हुई, उस समय Aurangzeb दक्षिण के मोर्चे पर मराठों और शियाओं से ज़बरदस्त संघर्ष कर रहा था। उन दिनों दिल्ली के उत्तर में स्थित कश्मीरी गेट के बाहर एक बाग हुआ करता था, जिसमें तीस हज़ार पेड़ थे तथा उसे तीस हजारी बाग कहा जाता था। जेबुन्निसा की देह को उसी बाग में दफनाया गया तथा वहीं पर उसकी कब्र बनाई गई। जब अंग्रेज़ों के समय में रेल बनाई गई, तब जेबुन्निसा के मकबरे को तथा कब्र के पत्थर को Agra के पास सिकंदरा में स्थित Akbar के मकबरे में स्थानांतरित कर दिया गया। लाहौर में भी एक मकबरे को जेबुन्निसा का मकबरा कहा जाता है, किंतु उसकी विश्वसनीयता संदिग्ध है। जेबुन्निसा की मृत्यु के लगभग 22-23 साल बाद उसकी बिखरी हुई कविताओं का एक संग्रह तैयार किया गया, जिसका नाम दीवान मखफी रखा गया। इस संकलन में 421 गजलें तथा कुछ रुबाइयाँ थीं। ईस्वी 1730 में इस पांडुलिपि में कुछ अन्य गजलें भी जोड़ी गईं। ईस्वी उन्नीस सौ उनतीस में दिल्ली की एक प्रिंटिंग प्रेस में जेबुन्निसा की कविताओं का दीवान प्रकाशित हुआ। ईस्वी 2001 में इस पुस्तक को ईरान में छापा गया। इस दीवान की कुछ पांडुलिपियाँ पेरिस के राष्ट्रीय पुस्तकालय, लंदन के ब्रिटिश म्यूज़ियम तथा जर्मनी के तुबिनजेन विश्वविद्यालय में रखी हुई है। यहाँ हम एक और शहजादे की चर्चा करना चाहते हैं, जिसे इतिहास में नेकुसियर के नाम से जाना जाता है। जब Aurangzeb ने ईस्वी सोलह में शहजादी जेबुन्निसा को बंदी बनाया था, तब Aurangzeb केवल इसी कार्रवाई से संतुष्ट नहीं हुआ था। उस समय शहजादे Akbar का एक पुत्र नेकुसियर Agra के लाल किले में निवास कर रहे Aurangzeb के हरम में पलता था, जिसकी आयु उस समय केवल दो साल थी। Aurangzeb ने उसे भी अपने हरम से अलग करके Agra के लाल किले में ही बंदी बना लिया।
Aurangzeb अब तक अपने पिता, बेटे, बेटियों तथा भाई भतीजों को ही जेल में डालता रहा था, किंतु अब उसने पहली बार अपना विषैला पंजा अपने पोते की तरफ़ बढ़ाया था। Aurangzeb का यह पोता ईस्वी सोलह तक जेल में ही बंद रहा। इस कारण Akbar अपने इस पुत्र का मुख कभी नहीं देख सका। जब वह सोलह साल का हुआ, तब Aurangzeb ने उसे जेल से मुक्त करके असम का गवर्नर बनाकर दिल्ली से 2000 किलोमीटर दूर भेज दिया। उस समय तक Akbar को भारत छोड़कर ईरान भागे हुए नौ साल हो चुके थे, इसलिए नेकुसियर द्वारा Aurangzeb के विरुद्ध बगावत करने की कोई संभावना नहीं बची थी। कुछ ऐतिहासिक संदर्भों के अनुसार Aurangzeb की मृत्यु के बाद सैयद बंधुओं ने इसी नेकुसियर को कुछ दिन के लिए बादशाह घोषित किया था। जबकि कुछ अन्य संदर्भ बताते हैं कि Agra के स्थानीय गवर्नर बीरबल ने ईस्वी 1719 में नेकुसियर को बंदीगृह से बाहर निकाला था तथा उसे बादशाह घोषित किया था। उन दिनों मुगलों के तख्त पर वही शहजादा बैठ सकता था जो सैयद बंधुओं द्वारा पसंद किया जाता था। सैयद बंधुओं ने बीरबल तथा नेकुसियर को पकड़ने के लिए एक सेना भेजी। इस सेना ने नेकुसियर को बंदी बना लिया। उसे कुछ दिन के लिए Agra के लाल किले में बंदी बनाकर रखा गया, किंतु कुछ दिन बाद दिल्ली के सलीमगढ़ दुर्ग की जेल में भेज दिया गया, जहाँ नेकुसियर के सबसे बड़े ताऊ मोहम्मद सुल्तान ने जीवन के 16 साल, नेकुसियर की सबसे बड़ी बुआ जेबुन्निसा ने जीवन के 20 साल तथा नेकुसियर के एक अन्य ताऊ मुअज्जम शाह ने जीवन के सात साल बिताए थे। उन सबने सुख की कामना की थी, किंतु उन्हें अपार दुख की प्राप्ति हुई, क्योंकि Aurangzeb रूपी सांप उन सब की जन्म कुंडली में बड़ी मजबूती से कुंडली मारकर बैठ गया था, जिसने एक एक करके अपने समूचे कुनबे को डस लिया था। अगली कड़ी में देखिए, Aurangzeb की पुत्र वधु जहांजेब ने अनिरुद्ध सिंह को बेटा बनाया।